Dear students, इस मॉड्यूल में हम malarial parasite plasmodium के लाइफ साइकिल के बारे में डिस्कशन करेंगे। plasmodium नॉर्मली ये मलेरिया कॉज करता है और इसकी एक लॉन्ग हिस्ट्री है और ये डिज़ीज़ जो है normally it goes back to 5500 BC। Malaria जो है it has malaria जो है इसने डिफरेंट कंटिनेंट्स में उनकी सकाफ़त में उनके ह्यूमन बींग्स के पॉपुलेशन के पैटर्न की डिस्ट्रीब्यूशन में भी इम्पॉर्टेंट रोल प्ले किया हुआ है। रिसेंटली इन 1970s malaria जो है it has been recorded throughout the world. फिर ओवर 100 मिलियन जो हैं human beings they are estimated to have malaria annually. और plasmodium का लाइफ साइकिल जो है दो होस्ट पर मुश्तमिल होता है। एक होस्ट है इसके अंदर वर्टिब्रेट, ह्यूमन बीइंग भी हो सकता है, कोई और भी हो सकता है, और दूसरा होस्ट है इसके अंदर मॉस्किटो। और इसमें शिजोगोनी जो है this normally occurs first in the liver cells and then in the red blood cells, और गैमेटोगोनी जो है this normally occurs in the red blood cells, RBCs of the human being. Mosquito जो है this normally takes the gametocytes. Mosquito कहाँ से लेगा? इसने अपनी मील लेनी होती है। मील किस शक्ल में है? ब्लड की शक्ल में, ठीक है। और फिर जाइगोट उसमें पेनिट्रेट कर जाएगा मॉस्किटो की गट से और ओसाइट चले जाएंगे, स्पोरोगोनी होगी, हैप्लॉइड स्पोरोजोइट्स बनेंगे और व्हेन और ये हैप्लॉइड स्पोरोजोइट्स जो हैं when mosquito bites a new host तो ये ट्रांसफ़र हो जाएंगे। अब इसमें जो मलेरिया के सिम्टम्स हैं उसमें क्या है? Recurring periodically and called paroxysms और चिल फीवर। इसके साथ साथ वो चिल फीवर जो है they are normally related with the rupture of red blood cells and release of toxic metabolites. अभी तक plasmodium की फोर इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ जो हैं they are known that cause the malaria in different organism. Plasmodium vivax ये मलेरिया कॉज करेगा जिसका रिकरिंग अटैक जो है वो आफ्टर एवरी 48 आवर्स होगा। ये स्पीशीज़ जो है ये दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों से रिपोर्टेड की गई है। फिर है plasmodium फैल्सीपेरम। plasmodium फैल्सीपेरम जो है ये ह्यूमन बींग्स के अंदर कॉज करेंगी। फिर इसमें है पैरोक्सिज्म, ये इर्रेगुलर है इसके attacks than in other species. फिर plasmodium फैल्सीपेरम जो है इस वंस जो है ये वर्ल्ड वाइड था, लेकिन अब इसकी डिस्ट्रीब्यूशन जो है कुछ ट्रॉपिकल एरियाज़ और सब ट्रॉपिकल एरियाज़ में है और वर्ल्ड के बाकी एरियाज़ में इसकी डिस्ट्रीब्यूशन अब ऑब्वियस नहीं है। और it has been a greatest killer of human beings in the previous history. फिर plasmodium के अंदर कुछ ऐसी स्पीशीज़ हैं जिनकी वजह से 48 आवर्स के बाद रिकरिंग अटैक्स आते हैं, कुछ ऐसे हैं जिनमें 72 आवर्स के बाद रिकरिंग अटैक्स आएंगे। Plasmodium ovale, this is the rarest of, ये सबसे रेयर स्पीशी है जिसकी वजह से ह्यूमन बींग्स में plasmodium ये मलेरिया का अटैक होगा और ये स्पीशी जो है ये सिर्फ ट्रॉपिकल इसकी डिस्ट्रीब्यूशन है। अब इस लाइफ साइकिल से हम आपको बता सकते हैं कि किस तरह से ये malarial parasite जो है plasmodium, इसका लाइफ साइकिल स्टार्ट होता है। इसको अगर आप कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, सपोजिंग कि दिस इज़ मॉस्किटो की ये स्टेजेस हैं। अब ये मॉस्किटो की स्टेजेस हैं, यहाँ से इसमें ह्यूमन बींग्स में गई और मॉस्किटो ने ह्यूमन बींग्स से ब्लड मील लिया। ब्लड मील लेने के बाद इसको ये यहाँ पे ले आए, यहाँ से फिर कुछ इसमें मैक्रोगैमेटोसाइट्स बन गए, कुछ इसके अंदर माइक्रोगैमेटोसाइट्स बन गए। माइक्रोगैमेटोसाइट्स जो है ये वाला एरिया एरो इसके अंदर शो कर रहा है कि ये इसकी इन्फेक्टिव स्टेज है और ये वाला एरो शो कर रहा है कि ये इसकी डायग्नोस्टिक स्टेज है। तो इस लाइफ साइकिल के अंदर आप इन्फेक्टिव और डायग्नोस्टिक दोनों स्टेजेस को इजीली देख सकते हैं। अब यहाँ पे ये देखें, जब मॉस्किटो ने ह्यूमन बींग्स को बाइट किया तो ये इसकी डायग्नोस्टिक स्टेज, जब यहाँ पर ये आई तो ये इसकी अब इन्फेक्टिव स्टेजेस है। यहाँ पे वो साइड फिर मॉस्किटो में चले गए। इसको नॉर्मली अगर आप ये देखें, मॉस्किटो ह्यूमन बींग्स की बॉडी में जब एंटर हुआ तो वहाँ से ये लिवर में चला गया, लिवर के अंदर इसकी फर्दर ग्रोथ हुई, यहाँ पे फिर ये इसकी रप्चरिंग हो गई। नेक्स्ट ये कि इस स्टेज से now they move to the human blood stages. Human blood के अंदर जब जाएगा ये तो इसको हम कहेंगे इसका अरिथ्रो ब्लड का जो अरिथ्रोसाइट साइकिल है वो डिसरप्ट होगा और जब इसका बहुत ज़्यादा नंबर इंक्रीज़ हो जाएगा तो यहाँ पर ये रप्चर हो जाएंगे। रप्चर होने के बाद ये फिर रिलीज़ हो जाएंगे। अब यहाँ पर तीनों आप देखें plasmodium के स्पीशीज़ वाइवैक्स और ओविली और मलेरियली, ये फीमेल इनकी मौजूद है। शी विल यहाँ से mosquito take its blood meal, इसको इंजेस्ट करेगा गैमेटोसाइट्स को और again they will start their life cycle. तो यहाँ पे plasmodium ने अपने दोनों होस्ट मॉस्किटो और ह्यूमन बींग्स की हेल्प से अपना लाइफ साइकिल कंप्लीट करना शुरू किया और इसी में इसकी डायग्नोस्टिक और इन्फेक्शियस स्टेजेस के बारे में भी हमने देखा।